RVNL में क्या खरीदने का अच्छा मौका है, डिविडेंड मिल रहा है, अच्छी खुशखबरी। आइए चलकर बात करते हैं। देखिए, अगर डिविडेंड लेना है तो आपके अकाउंट में ये शेयर 14 तारीख से पहले होना चाहिए, 14 अप्रैल। अगर आपने उसके बाद खरीदा या डीमेट में उसके बाद आया तो आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा। हर एक शेयर पर एक रुपए अट्ठानवे पैसे, एक रुपए अट्ठावन पैसे का डिविडेंड दे रही है कंपनी, जो कि एक अच्छी बात मानी जाएगी। ये डिविडेंड यील्ड भी बहुत अच्छी है। समझिए, 30 रुपए का शेयर है, 30 रुपए के शेयर पर आपको यहां पर 5% की यील्ड मिल रही है 1.5 रुपए देने के रेफरेंस में। ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए डिविडेंड का गवर्नमेंट का पीएसयू स्टॉक है, इस बात को समझिएगा। अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्काई रॉकेट रिटर्न दे देगा आपको, रातों रात लखपति बना देगा, ऐसा नहीं है। ये डिविडेंड धीरे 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 आपके अकाउंट में आता रहेगा एज अ पैसिव इनकम। इसको लीजिए, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। देखिए, डिविडेंड यील्ड करीब 4.5% की, इस बार 5% की यील्ड दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। डिविडेंड पर यील्ड यहां पर 1.58 के आसपास रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने इनको एक ऑब्जेक्शन डाला है कि जो ये 5000 पेड़ काटेगी रेलवे लाइन पर जो प्रोजेक्ट बनाना है मथुरा से झांसी के बीच में, ये इसके लिए इन्होंने एक रिपोर्ट सबमिट करने के लिए बोला है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को, ताकि उसमें देखा जाए कि जो ये पेड़ कटे उनके बराबर इक्विवेलेंट पेड़ कहीं ना कहीं लगने चाहिए, तभी इस रेल की अप्रूवल आएगी। देखिए इंपैक्ट क्या होगा, कॉस्ट थोड़ा बढ़ेगा और कुछ नहीं, बट पर्यावरण का भी ध्यान रखना है। जब हम अगर पेड़ लगे हुए पेड़ काट रहे हैं तो हमें पेड़ उगाने भी होंगे और उससे दुगने पेड़ उगाना चाहिए हमारे हिसाब से। आइए जरा चलकर टेक्निकल व्यू देखते हैं इस स्टॉक का। RVNL चौंतीस रुपए पैंसठ पैसे पर कारोबार कर रहा था कल, अच्छा जंप दिखाया है, बहुत बढ़िया। और अप्रैल शुरू होते ही काफी लोगों ने इसको अक्यूमुलेट करना शुरू किया। देखिए बत्तीस रुपए से बढ़कर पैंतीस रुपए चला गया है, अच्छा ठीक ठाक ठीक ठाक वॉल्यूम के साथ बढ़ा है। जो इसका बेस बना था तीस रुपए के आसपास, ये काफी अच्छा बेस बन चुका है यहां पर। अगर इसको वीकली चार्ट पर देखा जाए तो देखिए लोअर लेवल से काफी बढ़िया बाउंस बैक दिखाया। दस रुपए का गिर चुका था ये 2020 में, दस रुपए से तीन गुना हो गया। किसी ने एक लाख लगाया होता तो अभी तीन लाख रुपए बन चुके हैं उनके इस स्टॉक में। अगर हम बात करें यहां पर RVNL का 50 डे मूविंग एवरेज 33 के आसपास है, काफी अच्छा अप दिखा रहा है, तो टेक्निकली ये एक पॉजिटिव बायस में है। बुलिंजर बैंड का डायरेक्शन ऊपर होने लगा है, तो ये अब 36 का लेवल तोड़कर बहुत जल्दी 40 की तरफ अग्रिम होगा। मैकडी ने बाय सिग्नल जनरेट करके रखा है पिछले चार दिनों से। एक बार सेल बनाने की शुरुआत की थी पर वो बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो गया, तो ये एक अच्छा साइन होता है। यहां पर सुपर ट्रेंड को अगर देखें, सुपर ट्रेंड के बेसिस पर छत्तीस रुपए पचास पैसे का सपोर्ट एक रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा और आरएसआई का लेवल छप्पन है, जो कि एक न्यूट्रल जोन माना जाएगा। एलिगेटर इंडिकेटर को फॉलो करते हो तो वहां पर तीन ओर से बाय पैरामीटर बना हुआ है, तो काफी पैरामीटर पर यह एक बाय वैल्यू है। अगर हमारी ट्रेड्स को कॉपी करना है तो हमारा 299 का पैकेज ले सकते हैं। Please consult your financial advisor.